दोस्तों आप सबको पता ही होगा कि हम अपने Instagram अकांट को कुछ टाइम के लिए डिसेबल कर सकते हैं य suffering कर सकते हैं ऐस‌कन को और कुछ टाइम के लिए जा अ को कुछ टाम के लिए अकांट को कोई भी सर्च करके ना देख सके तो हम उसको आसानी से कर सकते हैं और Instagram पर कुछ time के लिए आप temporary disable कर सकते हैं जब तक आप login नहीं करेंगे तब तक आपका Instagram account disable ही रहेगा लेकिन Facebook पर ऐसा नहीं है Facebook पर अगर चाहें तो कुछ time set कर सकते हैं आप पर कि इस time के बाद आपका Facebook account automatically reactivate हो जाएगा चाहें आप जब तक Facebook account login नहीं करेंगे तब तक process मैं पूरा आपको mobile की screen पर ले जाकर बताने वाला हूं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी helpful वीडियो पानी के लिए मेरे चैनल को सब्सकाइब करें अगर आपके मन में कोई भी सावाल हो तो आप मुंस Facebook account को open करने के बाद यहां पर आपको ओपर ही corner में three lines नजर आ जाएगी उस पर क्लिक कर देना है और नीचे चलना है और नीचे चलने के बाद आपको एक option देखने के लिए मिल जाएगा है यहां पर लिखा हुआ है personal and account information इस पर आपको क्लिक कर देना है तो यहां पर आपको टीन option देखने के लिए मिलेंगे name, contact info, identity, confirmation और account ownership and control तो आपको इन में से account ownership and control वाले option पर क्लिक कर देना है यहां पर आपको दो option फिर से देखने के लिए मिलेंगे इस पर क्लिक करने के बाद आपको दो option देखने के लिए मिलेंगे आप पर deactivate account और delete account यहां पर जो ऊपर option दिखाई दे रहा है deactivate account वाला deactivating your account is temporary तो इस पर आपको क्लिक कर देना है अगर आप अपने Facebook अकाउंट को permanentlyrap mulet कर देना है हमेशां के लिए आप अपने Facebook account को delete कर देना चाहते हैं तो आपको delete account वाले नीचे वाली option पर क्लिक कर देना है हमको लेकिन अभी temporary delete करना है अपना account कुछ time के लिए deactivate करना है तो आपको यह ऊपर वाला option select कर देना है deactivate account वाला और इसके बाद आपको नीचे continue to account deactivation इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद आपको अपने facebook का password डाल देना है यानि कि facebook जब आप login करते हैं तो वहाँ पर आपका facebook id और password डालते हैं तो यहाँ पर आपको अपना password डाल देना है मैं आप अपना password डाल देता हूं password डालने के बाद आपको continue पर click कर देना है तो आप इस page पर महुच जाएंगे यहाँ पर आपको कुछ option select करने होंगे जैसे ओपर ही ओपर लिखा हुआ है deactivating your facebook account तो यहाँ पर आपको एक reason select कर लेना है कि क्यों आप अपने account को temporary disable करना चाहते हैं तो मैं उपर यूपर फर्स्ट वाला select कर लेता हूं this is temporary I will back वापस आउंगा तो इस पर आपको select करके नीचे continue पर click कर देना है continue पर click करने के बाद आपके आपको इन में से कुछ भी select करना है नीचे चलना है और नीचे चलने के बाद आपको यहाँ पर option देखने के लिए reactivating your account यहाँ पर seven days select है इस पर आपको click कर देना है तो यहाँ पर आप चाहिए तो करना है three days के लिए करना है four days के लिए करना है आपकी हिसाब से लेकिन आपको नीचे नीचे यह option देखने के लिए मिलेगा don't reactivate automatically इस पर click करेंगे तो इसका मतलब यह है कि जब तक आप अपने account को यह पर reactivate नहीं करेंगे तब तक आपका यह account deactivate ही रहेगा तो आप हिसाब से इसमें कुछ भी select कर सकते हैं जो आपको useful लगे तो इसके बाद आपको continue पर click कर देना है और continue पर click करने के बाद आपके सामने यह वाला page open हो जाएगा account deactivation का before you deactivate deactivate करने से पहले आप जान ले जी कि आप messenger को यूज नहीं कर पाएंगे यह और आपके पास notification भी कोई नहीं आएगा लेकिन अगर आप इसको select कर लेंगे notification चाहते हैं तो आपको notification भी आ जाएगे तो इसके बाद आपको deactivate my account पर click कर देना है और deactivate my account पर click करने के बाद आपका account यहाँ पर deactivate हो गया है ओपर शो हो रहा है account deactivation successful तो अब इसके बाद जब कोई भी आपके facebook account को search करेगा तो आपकी profile को नहीं देख पाएगा क्योंकि आपने उसको deactivate कर दिया है जब तक आप अपने account को reactivate नहीं करेंगे वह account किसी को भी शोर नहीं होगा नहीं कि आपके पास कोई message नहीं पाएगा कोई profile आपके नहीं देख पाएगा कोई आपकी photos वगरा कुछ भी नहीं देख पाएगा तो आसानी से आप इस process को कर सकते हैं लेकिन आपको जब अपने account को reactivate करना हो तो क्या करना है वह मैं आपको बता देता हूं कि आपको करने के लिए फिर से अपने account को login कर लेना है जब तक आप login नहीं करेंगे तब तक आपका account deactivate ही रहेगा login करने के बाग आपका account आप फिर से Jonah कर पाएंगे तो उमीद is दोस्तों आज की वीडियो आपको समझ में आ गई होगी और जो प्रोस्ट मैंने समझाया बिल्कुल अच्छे तरह से वह आप कर पाएंगे तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक करें और शेयर करें और अगर आप में चैनल पर नए हैं तो ऐसी सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइए